Hello students, welcome back in HORT triple one Fundamentals of Horticulture Lecture 10 Propagation Method Grafting। पिछले लेक्चर के अंदर अपने Budding के बारे में पढ़ा था कि Budding kya hoti hai, यानी कि कलिकायन क्या होता है। इस लेक्चर में अपने grafting पढ़ेंगे कि grafting क्या है और इसमें जो मेन तत्व क्या है grafting के, ठीक है, और क्या रीज़न है grafting और Budding करने के लिए, या फिर इसके जो टाइप्स हैं जैसे Veneer grafting है, Wedge grafting है, क्लेफ्ट grafting है, ठीक है, ऐसे ही और Bridge grafting है, उनके बारे में इस लेक्चर के अंदर अपने कवर करेंगे। तो पहले grafting kya hoti hai। Grafting is a process by which two living parts are jointed together in a such a manner that they would unite together and subsequently grow into a composite plant. जो grafting है एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें दो लिविंग पार्ट्स को इस प्रकार जोड़ा जाता है, दो लिविंग पार्ट्स मतलब जिंदा पौधे के दो भागों को इस प्रकार जोड़ा जाता है कि वे दोनों जुड़ जाएं और एक नए पौधे की तरह ग्रो करें, एक कंपोजिट प्लांट की तरह ग्रोथ करें। Usually the graft has two parts, the scion and root stock. जो ग्राफ्ट होता है यानी कि जो नया पौधा होगा उसमें दो भाग होंगे, एक तो नीचे वाला भाग जड़ क्षेत्र बनाएगा जिसे रूट स्टॉक कहते हैं, और दूसरा scion, ठीक है, जो ऊपर वाले वाजवीय प्रो का निर्माण करेगा, scion कहलाता है। अगर इसकी आपको डेफिनेशन देखनी है तो वैसे उसमें चले जाना, जो Budding वाला टॉपिक था, लेक्चर था, उसमें मैंने इनके बारे में बताया कि scion क्या होता है और रूट स्टॉक क्या होता है। फिर है reason for grafting and budding. जैसे दूसरे प्रोपोगेशन के मेथड थे, जैसे आपने ले कटिंग पढ़ा, ठीक है, लेयरिंग अब आगे आएगा, डिविजन्स है, या और भी कोई प्रोपोगेशन का मेथड है, उनमें आपने देखा था कि उसमें जनरली ये ध्यान रखना कि ज़्यादातर में दो पार्ट्स जो मैंने अभी बताए तुम्हें कि इसमें scion होना चाहिए, एक रूट स्टॉक होना चाहिए, और दोनों के जो बेनिफिट हैं वो जनरली grafting और Budding के अंदर ही मिल सकते हैं, ठीक है। और कटिंग के अंदर, लेयरिंग के अंदर, डिवीज़न के अंदर आपको सिंगल पेरेंट जो होता है उसी का आप क्लोन तैयार करते हो, इसमें आपको दोनों के गुण नहीं मिलेंगे, मतलब रूट स्टॉक तो होता ही नहीं है, सीधी एक कटिंग ही होती है, लेयरिंग भी और कटिंग भी, और डिवीज़न भी अपने आप में उसी पौधे का एक भाग होता है, ठीक है। तो एक propagating clones that can not be readily propagated by cutting, layering, divisions और अदर सेक्सुअल मेथड्स, मतलब ऐसे क्लोन बनाना जो दूसरे प्रोपोगेशन विधियों से, जैसे कटिंग है, लेयरिंग है या डिवीज़न है या अदर प्रवर्धन की विधियाँ उनसे नहीं बनाए जा सकते, वो इनसे बनाए जाते हैं। मतलब ऐसे पौधे जो दो पौधों का मिलाप हो, प्रिक्वेटिंग, ठीक है। Obtaining the benefits of certain root stock, इसमें अपने जो रूट स्टॉक के बेनिफिट हैं उनको भी अपने ऑब्टेन कर सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं। मतलब जैसे मैंने कहा कि कटिंग और लेयरिंग के अंदर या डिवीज़न के अंदर एक ही प्लांट के जो बिल्कुल क्लोन होता है, जबकि इसके अंदर क्या होता है, रूट स्टॉक अलग स्पीसीज का होगा, ठीक है, स्पीसीज अलग होगी, ठीक है। दूसरा जो ऊपर वाला अपने जिसको डिज़ायर वैरायटी है वो अलग होगी, तो दोनों के गुणों को अपने आ, मेल करवा सकते हैं, उसके दोनों के बेनिफिट्स ले सकते हैं। जैसे मान लो कि मेरे फील्ड के अंदर मैंने थोड़ी सी मिट्टी साल्टी है और वहाँ पे कोई ऐसा जो सिंपल वैरायटी है वो वहाँ पे ग्रो नहीं कर रही, तो मैं वहाँ का लोकल जो प्रजाति है उसको ले लूँगा, उसके ऊपर उसको ग्राफ्ट कर लूँगा उस वैरायटी को, ठीक है। मतलब मुझे बेनिफिट मिला, मुझे तो फल तो वही प्राप्त हो रहे हैं जो मुझे डिज़ायर थे, मेरी वैरायटी चाहिए थी। नीचे जो रूट स्टॉक लिया मैंने वो ऐसा ले लिया जो साल्ट टॉलरेंट था, ठीक है। Obtaining the benefits of certain plants, double working, मतलब इसके अलावा अपने और भी बेनिफिट्स ले सकते हैं बहुत से पौधों के अंदर, जैसे Double Working करते हैं। जैसे मान लो कि एक इंटरस्टॉक बीच में लगाया, ठीक है, कुछ स्पीसीज ऐसी होती हैं अगर सीधी ग्राफ्ट करने की कोशिश करें उसी पौधे के ऊपर तो वो ग्राफ्ट कंपेटिबल नहीं होता, मतलब वो जुड़ते नहीं हैं एक दूसरे को, तो बीच में एक और आ, कह लो कि इंटरस्टॉक यूज किया जाता है, एक टुकड़ा, ठीक है। पहले पहले साल उसको इंटरस्टॉक को जोड़ा जाता है रूट स्टॉक के ऊपर, फिर उसके बाद उसके ऊपर scion लिया जाता है, ठीक है। तो उसके भी बेनिफिट इसमें लिए जा सकते हैं। इसके अलावा changing cultivar of of established plants, top working, मतलब जो पहले से एक पौधा लगा हुआ है, अपने चाहते हैं कि ये किस्म मुझे अच्छी नहीं लग रही और मुझे इसको चेंज करना है दूसरी किस्म के अंदर, तो वो भी Top Working जो है आगे अपने पढ़ेंगे उसके थ्रू इससे किया जा सकता है। मतलब मान लो कि कोई एक वैसे एग्जांपल दे रहा हूँ, जैसे एल फोर्टी नाइन वेराइटी लगी हुई है, मुझे चाहिए कि इलाहाबाद सफ़ेदा या कोई दूसरी किस्म चाहिए, तो एल फोर्टी नाइन को मैं ऊपर से Top Working कर दूंगा, इलाहाबाद सफ़ेदा के मुझे फल मिलने लग जाएंगे एक पूरे के पूरे पौधे के ऊपर, बड़े पेड़ के ऊपर, ठीक है। ऐसे नहीं कि मुझे पहले से उसकी प्लांटिंग करनी पड़ेगी फिर तीन चार साल उसका वेट करना पड़ेगा, इसकी बजाय बस लगभग एक साल बाद ही फल देना स्टार्ट कर देता है। तो इसके अलावा प्रिकोसिटी इन बेयरिंग, प्रिकोसिटी मतलब जल्दी फ्लावर, अगर अपने ग्राफ्टेड पौधा होता है वो जल्दी फलन में आता है सीडू प्लांट से, तो प्रिकोसिटी इन बेयरिंग इसको भी अपने अचीव कर सकते हैं। इसके अलावा रिडक्शन इन जुवेनिलिटी, जो उसकी जुवेनाइल फेज होती है उसको भी आप रिड्यूस कर सकते हो, मतलब जल्दी फ्लोवरिंग में आ जाएगा। जुवेनाइल फेज मतलब जब पौधा उगा था, जर्मिनेट हुआ था, उसके बाद से जब तक वो फल देना स्टार्ट किया, पहली फ्लावरिंग हुई उसके बीच का टाइम वो जोनाइल फेज होती है, ठीक है। उस जोनाइल फेज जो ग्राफ्टेड पौधा होता है, बडेड पौधा होता है, इनकी जोनाइल फेज थोड़ी छोटी होती है, फलन में जल्दी आते हैं। इसके अलावा obtaining special forms of plant growth, अपने कुछ स्पेशल फॉर्म्स भी प्लांट ग्रोथ की ऑब्टेन कर सकते हैं। जैसे मैं मान लो कि एक ही प्लांट के ऊपर मैं दो तीन किस्मों के फल लेना चाहूँ तो, जहाँ जैसे गुलाब मान लो अलग अलग कई बार देखा होगा कि एक ही गुलाब के ऊपर कई कलर के फूल आ रहे होते हैं, एक साइड एक टहनी पे उसके रेड कलर के फूल आ रहे होते हैं, एक साइड उसके वाइट कलर के आ रहे हैं, एक साइड पिंक आ रहे हैं, मतलब ऐसे बहुत से आप फॉर्म तैयार कर सकते हो वृद्धि की। इसके अलावा repairing the damage part of tree, इसके अलावा जो grafting है जैसे Bridge grafting है, इससे आप उस पौधे के जो डैमेज भाग हैं उनकी भी आप रिपेयरिंग या मरम्मत कर सकते हो, ठीक है। वो आगे पढ़ेंगे अपने Bridge grafting क्या होती है, रिपेयरिंग क्या होती है। Study and eliminate of viral disease, जो वायरल डिजीज हैं उनकी स्टडी की जा सकती है, उनको हटाया जा सकता है grafting के थ्रू। इसके अलावा elements of for successful grafting, elements यानी कि तत्व क्या है सक्सेसफुल grafting के लिए। There are five important element for any successful grafting operation, these are, मतलब इसके लिए पांच सक्सेसफुल ये कह लो कि एक एलिमेंट होते हैं, तत्व होते हैं जो सक्सेसफुल grafting ऑपरेशन के लिए बहुत ज़रूरी हैं। अगर आपने अपने ऑपरेशन को सक्सेसफुल बनाना चाहते हैं, मतलब मैंने ग्राफ्ट की वो सक्सेसफुल एक नए पौधे में विकसित हो जाए, तो पहला है the root stock and scion must be compatible. जो रूट स्टॉक है यानी कि मूल वृंत और scion जो sankur shakha है, दोनों कंपेटिबल होने चाहिए, मतलब दोनों एक दूसरे के ऊपर जुड़ने वाले होने चाहिए। ऐसे नहीं हो कि कई बार क्या होता है कि जुड़ते नहीं तो फिर इंटरस्टॉक यूज करना पड़ता है, यानी कि सेम ही जीनस के होने चाहिए, लगभग लगभग सेम जीनस के होने चाहिए। इसके अलावा the vascular cambium of the scion must be placed in intimate contact with that of the root stock. जो वैस्कुलर कैम्बियम होता है, वैस्कुलर कैम्बियम मतलब मैंने कहा था कि ऊपर वाली जो लेयर होती है, ठीक है, फ्लोएम, अंदर बिल्कुल जो लकड़ी कठोर होती है वो जाइलम, बीच में एक कैम्बियम की लेयर पाई जाती है। तो जो कैम्बियम है उसमें बार बार जहाँ कह लो कि उसी के कारण ही कैलस का निर्माण होता है, वही जल्दी जल्दी विभाजित होता है। तो जब भी अपने पौधे के अंदर grafting करते हैं या Budding करते हैं तो हमेशा ध्यान रखो कि जो उसका वैस्कुलर या कैम्बियम है, ग्रीन वाला भाग जो अंदर दोनों के बीच छाल के नीचे वाली पार्ट, वो ये कह लो कि बिल्कुल कांटेक्ट में हो, यानी कि जो scion का है और उसका दोनों जुड़ जाएं, एक दूसरे के साथ कांटेक्ट में आ जाएं, ठीक है, जिससे कि आपकी grafting जो भी आपने कट लगाए हैं वो जल्दी भर जाए। इसके अलावा the grafting operation must be done at a time when the root stock and scion are in the proper physiological stage. Grafting जो ऑपरेशन है उस टाइम करने चाहिए जब रूट स्टॉक और scion दोनों एक ऐसी अवस्था में हो, ये कह लो कि प्रॉपर अवस्था में हो, मतलब उनकी एज भी सही हो, उनकी मोटाई भी सही हो। इसके अलावा उनमें उस टाइम जो वृद्धि हो रही होती है यानी कि पौधे में, वो होनी चाहिए। जैसे मान लो कि उसका जो कैम्बियम है, ठीक है, वो उस टाइम निरंतर ग्रोथ कर रहा हो, ठीक है, शाल आसानी से अलग हो रही हो, कहने का मतलब। तो उस टाइम अगर करेंगे तो अपनी जो ऑपरेशन या कह लो कि सक्सेसफुली ग्राफ्टेड प्लांट अपने को मिल जाएगा। इसके अलावा immediately after completion of grafting all cut surface must be protected from desiccation. जैसे ही अपने grafting का ऑपरेशन पूरा कर लें, ठीक है, यानी कि grafting हो जाए, आपने उसको पौधे के साथ जोड़ दिया, उसके बाद जो भी कट सरफेस है, जो भी खाली रह रही है, उसे पॉलीथीन की टेप से या तो भर ढक दो या उसके अंदर वैक्स भर दो कि उसमें अपने सड़न से रोकने के लिए, ठीक है, प्रोटेक्ट फ्रॉम डेसिकेशन। जो सड़न होती है, गलन होती है, उससे बचाने के लिए उसको उसी टाइम जैसे ही grafting हो जाए उसको कवर कर दो। इसके बाद proper care must be given to the graft for some period of time after grafting. और इसके अलावा जब आपने ग्राफ्ट करके रख दिया पौधा, ठीक है, उसको कवर भी कर दिया, उसके बाद कुछ टाइम तक उसकी ढंग से देखभाल करनी चाहिए, क्योंकि अगर थोड़ी सी भी हवा तेज चलेगी तो हो सकता है आपका जहाँ से ग्राफ्ट है, grafting हुई है, ठीक है, वो वाला पॉइंट है, वो हिल जाए। तो बिल्कुल ध्यान रखना चाहिए उन पौधों का कुछ टाइम के लिए, जब तक कि ग्राफ्ट जुड़ते नहीं है। फिर है टाइप्स ऑफ grafting. Grafting के कुछ टाइप्स हैं, वैसे तो और भी बहुत से टाइप हैं, अलग-अलग तरीके से की जाती है। तो जो मेन मेन है किताबों के अंदर आपको देखने को मिलेंगे, वीनियर है, Whip grafting है, टंग grafting है, क्लेफ्ट है, वेज है, Bridge grafting है, Epicotyl grafting है, Softwood grafting है, इसके अलावा Inarching है, ठीक। तो पहला है Veneer grafting. Veneer grafting kya hoti hai? A shallow downward and inward cut from 2.5 3.5 centimetre long is made. एक शैलो मतलब उथला, ठीक है, डाउनवर्ड नीचे की तरफ और इनवर्ड मतलब अंदर की तरफ एक कट बनाया जाता है ढाई से साढ़े तीन सेंटीमीटर लंबा। At the base of the cut a second short inward cut downward cut is made inserting the first cut so as to remove the piece of wood and bark. चलो थोड़ा सा मैं आपको पिक्चर की तरफ लेके चलता हूँ, वो ज़्यादा समझ में आएगा, ठीक है। जैसे मान लो ये पिक्चर है, पिक्चर के अंदर उसने कहा कि पहले ये कट ढाई से साढ़े तीन सेंटीमीटर का लंबा कट लगाते हैं, ठीक है। दूसरा कट फिर इसके बाद एक ऐसा ही कट लगाया जाता है, ठीक है, और बीच में से जो इतनी लकड़ी निकली इसको निकाल देते हैं, इस पीस को बाहर निकाल देते हैं, ठीक है। मतलब पहला कट ये था, सेकंड कट फिर कहा था उसने हाफ का ये वाला, दूसरा कट यहाँ से यहाँ तक, फिर एक वी शेप कह लो, वैसे वी शेप नहीं होती Veneer grafting के अंदर, एक साइड grafting कह सकते हो इसे, साइड्स में किया जाता है एक साइड से, तो साइड से इसमें लकड़ी का एक पीस निकाल देते हैं तिरछा।
फिर the scion is prepared with a long cut along one side and very short one at the base of the scion on the opposite side. Same procedure, ठीक है। ये आपका scion है, scion के ऊपर की साइड तो एक लंबा कट, दूसरा शॉर्ट कट, छोटा कट नीचे की साइड, जैसे अपने पेंसिल छीलते हैं कुछ वैसा तो नहीं, क्योंकि पेंसिल अपने बिल्कुल राउंड छीलते हैं। एक साइड जैसे वेज बनानी हो, वेज शेप का कट लगाया जाता है, ठीक है। This scion cut should be of the same length and width as those made in rootstock so that the vascular cambium layer can be matched as closely as possible. दोनों जो कट होते हैं बिल्कुल सेम लेंथ के और चौड़ाई के होने चाहिए, लंबाई और चौड़ाई के होने चाहिए, जैसे कि रूट स्टॉक पर बनाए गए हैं, जिससे कि जो वैस्कुलर कैम्बियम है, ठीक है, कैम्बियम वो बिल्कुल टच में आ जाए एक दूसरे के साथ, यानी कि आपका इसका जो कैम्बियम है scion का, वो रूट स्टॉक के कैम्बियम के साथ बिल्कुल टच में आ जाए, ठीक है। फिर after inserting the scion the graft is tightly wrapped with polythene strip. उसके अंदर आपको फिट करना है पहले जो scion है उसे रूट स्टॉक के अंदर, उसके बाद उसे मजबूती के साथ पॉलीथीन की जो पट्टी होती है उससे बाँध देना है। After the union has healed the root stock can be cut back above the scion is gradually steps. जैसे ही यूनियन कंप्लीट हो जाती है, मतलब जब भी आपको लगे कि ये आपका जो घाव है इसके दोनों एक साथ दूसरे के साथ चिपक गए हैं, हील्ड हो गए हैं, ठीक है, तो रूट स्टॉक को ऊपर की साइड से काट देते हैं, ऊपर से एक या दो में कट में चीरे में काट देते हैं, ठीक है, कुछ ऐसे। ये वाली चीज़ जो है आपको लगता है कि ये कुछ दिनों बाद, जैसे एक महीना डेढ़ महीने बाद आपका ये यूनियन कंप्लीट हो गई और ये ग्रोथ करना स्टार्ट कर दे, तब उसे जो ये मूल वृंत है इसे ऊपर से काटते हैं, ठीक है, ऊपर से फिर काटते हैं इसे। इसके बाद this method is commercially used for raising mango and walnut plant. और इस जो विधि का जो कमर्शियली यूज़ किया जाता है वो आम के अंदर और वालनट अखरोट के अंदर कमर्शियली इस विधि को यूज़ किया जाता है, ठीक है। ये कुछ Veneer grafting की पिक्चर्स हैं, ठीक है, मैंने जैसे बताया ही था आपको, इसमें चीरा लगाते हैं, ठीक है, वेज आकार की scion लिया जाता है, इसको इंसर्ट करते हैं, फिर पॉलीथीन की टेप से बाँध देते हैं, ऊपर से बाद में जैसे ही यूनियन कंप्लीट होती है ऊपर से काट देते हैं। नेक्स्ट है splice and whip grafting. Splice भी बोल देते हैं और Whip grafting भी बोल देते हैं। It is essential that both the stock and scion should be of equal diameter.
Whip grafting के लिए ये ज़रूरी है कि जो स्टॉक है आपका, मतलब रूट स्टॉक है और जो scion है, दोनों का जो डायामीटर है, जो मोटाई है, वो बिल्कुल इक्वल हो, एक जैसी मोटाई की हो। For this about 1 year old rootstock is headed back at a height of 20 to 25 centimeter from the soil and a splice diagonal cut of 2.5 to 6 centimeter long is made at the distal end of the rootstock with the help of a sharp knife. ठीक है, चलो मैं आगे इसके बारे में सारा बताऊंगा, अभी अपने थोड़ा सा देख लें। A similar slanting cut is made on the proximal end of the scion. The cut should be smooth and the cut surface of the both rootstock and scion are bounded together and tied firmly with the polythene strip. After the union has taken place, the polythene tape is cut, otherwise it restricts the growth at the point of union and such plant weak due to wind, break due to wind. Walnut, apple and pear इसका एग्जाम्पल है जिनके अंदर ये विधि की जाती है। बहुत ही सिंपल विधि है, ठीक है। इसमें जो कट लगाए जाते हैं, पहला जो ये नीचे वाला रूट स्टॉक है, ऊपर scion है, ठीक है। रूट स्टॉक के अंदर एक 2 से लेके 6 सेंटीमीटर लंबा स्लांटिंग कट लगाया जाता है, Splice लगाया जाता है, सिंपल, ठीक है, सीधा सीधा। वैसा ही उतनी ही लंबाई का कट संकुर जो है आपका scion है उसके ऊपर लगाया जाता है, दोनों को मैच किया जाता है, ठीक है। उसके बाद इसे पॉलीथीन की टेप से बांध देते हैं। जैसे ही आपका, अ, यूनियन कंप्लीट हो जाती है उसके बाद इस पॉलीथीन स्ट्रिप को हटा देते हैं यहाँ से, नहीं तो क्या होगा कि यहाँ से ये कमज़ोर रह जाएगा, इस यूनियन वाले पॉइंट से ये पौधा कमज़ोर रह जाएगा, अगर पॉलीथीन स्ट्रिप नहीं हटाएंगे वहाँ से पतला रह जाएगा और जैसे ही तेज़ हवा आएगी तो यहाँ से ये टूट जाएगा, ठीक है। इसको हटा देते हैं, जैसे ही अपनी यूनियन कंप्लीट हो जाती है, जुड़ जाता है, तो इससे हटा देते हैं, क्योंकि यहाँ से ये ग्रोथ करना स्टार्ट हो जाए, मोटा होना स्टार्ट हो जाए, ठीक है। कुछ ऐसे ही चीरे लगाए जाते हैं जैसे ये इसमें लगाए हुए हैं। फिर है टंग ग्राफटिंग। टंग ग्राफटिंग कह लो उसी का मॉडिफिकेशन है जो Splice ग्राफटिंग जो आपने अभी Whip ग्राफटिंग पढ़ी थी, सेम उसी का ही एक मॉडिफिकेशन है। इसमें थोड़ा सा इंटरलॉकिंग वाला सिस्टम होता है कि वो जल्दी एक दूसरे में फंस जाते हैं और थोड़ी बहुत हवा तेज़ चलती है तो हिलने का डर नहीं रहता, और ज़्यादा कैम्बियम का जो ज़्यादा भाग होता है वो, आ, मूल वृंत का और रूट स्टॉक का ज़्यादा एक दूसरे के कॉन्टैक्ट में आता है, ठीक है। इससे यूनियन जो होती है ज़्यादा सक्सेसफुल होती है, मतलब पौधा जल्दी तैयार हो जाता है आपका। It is modified form of whip grafting, ये उसका एक रूपांतरित Whip ग्राफटिंग का है, ठीक है। It differ from the grafting, whip grafting that a reverse cut is made downward at a point about 1/3 of the distance from the tip and should be above half the length of the first cut.
ठीक है, चलो मैं आगे इसके बारे में बताऊंगा। The root stock and scion are then inserted into each other with the tongue interlocking. It is important to vascular cambium layer match along at least one side, preferably along both side. The use of scion larger than root, uh, rootstock should be avoided. After the scion and rootstock are fitted together, they should be securely held by tying with the polythene tape. This method give better success than whip grafting. मतलब उससे अच्छी सक्सेसफुल मिलती है Whip grafting की तुलना में टंग grafting के अंदर। Regular de shooting of sprouts on stock is required to obtain better growth of scion. ठीक है, उसके बाद डी स्प्राउट शूटिंग, मतलब नीचे से जो भी शाखाएं निकलती हैं स्टॉक से, रूट स्टॉक से, उसे टाइमली हटाते रहना चाहिए जिससे कि जो scion है वो अच्छी ग्रोथ कर सके। तो व्हिप ग्राफ्ट टंग grafting होती क्या है, वैसे मैंने कहा कि ये बिल्कुल रूपांतरित है। तो अपने टंग ग्राफ Whip grafting के अंदर क्या करते हैं, एक सिंपल स्लांटिंग कट लगाया, इधर भी एक स्लांटिंग कट लगाया scion के अंदर भी। इसमें क्या करते हैं, इसका वन थर्ड, ये पूरी लंबाई के वन थर्ड के अंदर एक कट अंदर की तरफ लगाते हैं, और जो कि पहले कट की तुलना में हाफ दूरी पे हो, इस जो यहाँ तक लंबाई है ना, यहाँ से हाफ तक हो, आधी दूरी तक, वैसा ही कट आपका जो scion है उसके अंदर लगाते हैं, हाफ दूरी तक एक अंदर वन थर्ड लेके उसका हाफ, और दोनों को इस प्रकार एक दूसरे के अंदर फंसा देते हैं, इंटरलॉक कर देते हैं, जिससे ये दोनों स्लिप नहीं होती। और आपका जो कैम्बियम का ज़्यादातर भाग है वो ज़्यादा, मतलब ये देख लो यहाँ से लेके यहाँ तक हो गया, पहले क्या था ये इतना सीधा सीधा था, अब नीचे और चला गया, तो ज़्यादा भाग कैम्बियम का एक दूसरे के टच में आएगा तो जल्दी आपकी यूनियन कंप्लीट होगी और सक्सेसफुल ज़्यादा होने के चांस रहेंगे, मतलब ज़्यादा सक्सेस आपको मिलेगी। तो कुछ ऐसा कट जो ओरिजिनली लगाया जाता है, कुछ ऐसा कट होता है। ठीक है, इन दोनों को फंसाया, उसके बाद पॉलीथीन टेप से इनको बांध देते हैं। फिर है Wedge grafting, saw kerf grafting भी बोल देते हैं इसे। सा कर्ट इसलिए बोल देते हैं क्योंकि इसमें बनाने के लिए आरी की आवश्यकता होती है। ठीक है, saw. It is performed in a late winter और early spring before the bark begins to slip. Generally जो Wedge grafting है वो या तो सर्दियों के आ, बाद में, यानी कि सर्दियों के निकलते हुए सर्दियां जब होती हैं, जहाँ स्प्रिंग में शुरुआत में करते हैं, जब जो बार्क होती है, छिलका होता है, वो ये शाल जो लकड़ी होती है उससे स्लिप होना स्टार्ट होता है उस टाइम। ठीक है, मतलब उस टाइम वो एक्टिव ग्रोथ में आने वाला स्टार्ट होता है। ज़्यादातर पौधे होते हैं जो सर्दियों के अंदर डोरमेंट हो जाते हैं, उसके बाद जस्ट बाद, ठीक है, डोरमेंट कंडीशन जैसे ही टूटती है उस time. A sharp heavy short bladed knife is used to for making a V wedge in the side of the stub और स्टॉक अबाउट फाइव सेंटीमीटर लॉन्ग। एक शार्प और एक कह लो कि शॉर्ट, शार्प, हैवी और शॉर्ट ब्लेडेड नाइफ इसमें यूज़ किया जाता है, मतलब भारी और बहुत ही तीखा और छोटे ब्लेड वाली जो नाइफ होती है उसको यूज़ किया जाता है वी वेज शेप बनाने के लिए, ठीक है। एक जो स्टब है आपका, जो एक ठूंठ है, उसके अंदर जो लगभग पाँच सेंटीमीटर लंबा होना चाहिए, जो कट बनाओगे ना वो पाँच सेंटीमीटर, मैं आगे बता दूंगा पिक्चर के अंदर और ज़्यादा समझा दूंगा, ठीक है। Two cuts are made coming together at bottom and as far apart at the top as the width of the scion. जो टू कट बनाए जाते हैं दो, दोनों बॉटम की तरफ बनाए जाते हैं, ठीक है, टॉप से साइन से। चलो आगे बताऊंगा इसके बारे में, ढंग से देख के पिक्चर में जो आप अपने देखते हैं तो ज़्यादा समझ में आता है। इसके बाद these cuts extended about two centimetre deep into the side of the stub, ठीक है, एक्सटेंड किया जाता है दो सेंटीमीटर तक। The base of the scion is trimmed and a V sharp cut exactly the same size and shape as the opening, ठीक है। उसके बाद अपने इसको भी आगे देखेंगे। With the two with the two vascular cambium layers matching the scion is taped downward firmly into the place and slanting outward slightly at the top so that the vascular cambium layers cross. After all scion are firmly taped into place, all cut surfaces including the tips of the scion should be waxed thoroughly. ठीक है, जो उसकी आ, आपकी टिप बचती हैं वह उसकी सायन की, उसको भी जनरली वैक्स कर देते हैं। It is also called saw kerf grafting because the cut is made of the rootstock can be made with a saw rather than the sharp knife. Generally जो इसमें कट बनाए जाते हैं ना वो आरी से बनाए जाते हैं, एक तीखे चक्कू की तुलना में जो भी कट बनाए जाते हैं, इसीलिए इसको सा कर्फ ग्राफटिंग भी कह देते हैं। कुछ इस प्रकार से Wedge grafting के अंदर कट बनाए जाते हैं, ठीक है। इसमें एक आरी से लिया, आरी से आपने वी शेप का एक कट बनाया, लगभग पाँच दो सेंटीमीटर था, हाँ, पाँच सेंटीमीटर लंबा, नीचे की तरफ दो कट लगाए, ठीक है। वैसा ही ये कह लो कि जो अपने जनरली यूज़ करते हैं स्टॉक यानी कि साइन यूज़ किए जाते हैं ऊपर, वो दोनों जनरली साइड में यूज़ किए जाते हैं और कट भी हमेशा साइड में ही बनाए जाते हैं, जिससे कि इसकी कम से कम एक साइड, ठीक है, जो आपका साइन अंदर लगा रहे हो इसकी एक साइड, इसका जो ऊपर वाला जो स्टड आपका है, ठीक है, इसके कैम्बियम के कांटेक्ट में आ सके, कांटेक्ट में मतलब कैम्बियम, ये वाला कैम्बियम भाग है, इसके कांटेक्ट में आ सके, कुछ ऐसे ये वाला भाग कैम्बियम के कांटेक्ट में आ सके। तो इस प्रकार कट लगाओ, और भी कट लगा सकते हो आप इसके अंदर, जिससे और ज़्यादा शाखाएं आप एक ही जो पुराना स्टड होता है उसके ऊपर लगा सको, ठीक है। उसके बाद जो भी आपका खाली जगह होगी जहाँ आपके अंदर इसके अंदर कोई जगह बच जाती है, उसे वैक्स से कवर कर दिया जाता है, ठीक है, ऊपर से वैक्स भर दी जाती है।
नेक्स्ट है Bridge grafting. Bridge grafting क्या है? एक तरीके की रिपेयरिंग टाइप की grafting है, ठीक है। जैसे मैं उसमें हमने पढ़ा था पहले भी कि जो एडवांटेज क्या है, क्यों की जाती है grafting और जब Budding, इसमें आप उसकी रिपेयरिंग भी कर सकते हो जो पुराना पौधा है उसकी। Bridge grafting is basically not a method of propagation but a form of repair grafting only in plants which have been damaged either by frost, rodents or insects. Bridge grafting basically एक प्रोपोगेशन की विधि नहीं है, वैसे अगर माना जाए तो ये प्रोपोगेशन की विधि नहीं है, इससे नए पौधे तैयार नहीं होते। हाँ, जो पुराना पौधा है उसको रिपेयर किया जाता है, ये एक रिपेयर grafting है, ठीक है। जैसे कोई भी पौधा जो पाले के कारण या फिर कोई चूहे जो कुतरने वाले जानवर होते हैं, ठीक है, उनसे उनको खा गए हैं, या फिर कोई इंसेक्ट ने उसे डैमेज कर दिया जैसे दीमक ने, तो उनको रिपेयर करने के लिए यूज होती है। It may however be kept in mind that bridge grafting is only helpful in the trunk is damaged but the root system of the plant is healthy. ये ध्यान में रखने वाली बात है। वैसे आजकल तो जो रूट सिस्टम होता है उसको भी आप अगर ख़राब है तो उसको भी आप चेंज कर सकते हो एक टाइम, अगर आधा अभी चल रहा है ना तो आप उसको चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो Bridge grafting के अंदर अगर जनरली एक बात ध्यान रखने वाली होती है कि जो आपका ट्रंक है वो डैमेज हुआ है, आपका रूट सिस्टम अभी भी प्लांट का हेल्दी है, तो आप उसे रिपेयर कर सकते हो। Damage portion of the stalk is clean and the regular edge of the girdled area are cut eventually. इसके बाद जो डैमेज्ड पोर्शन होता है रूट स्टॉक के ऊपर या स्टॉक के ऊपर, जिस भी पौधे को आप आ, वो कर रहे हो, रिपेयर कर रहे हो, उसके उस भाग को क्लीन किया जाता है, साफ कर लेते हैं। और उसकी जो अनइवन रेगुलर, जो अनइवन एजेस होती हैं, किनारे होते हैं, जैसे मैं पिक्चर में बताऊंगा, ठीक है, उनको एक बिल्कुल प्लेन कर लिया जाता है किनारों को, जो भी ग्रिडल्ड एरिया है। In healthy portion of root stock incision is made on top and bottom portion of the stalk. जैसे अपने आ, उसके अंदर पहली पहली grafting के अंदर Veneer grafting के अंदर साइड grafting की थी ना, उसमें एक इंसिशन बनाए थे, सेम ऐसे इंसिशन ऊपर की साइड बनाया जाता है एक, उस हेल्दी प्लांट जो हेल्दी भाग होगा ऊपर, जो आपका ग्रेडल एरिया है उसके ऊपर हेल्दी भाग में भी और नीचे वाले भाग में भी वैसा ही इंसिशन बनाया जाता है। The scion is inserted in such a way that it is attached at both upper and lower end into a living bark. Similar, it is important that scion should be inserted right side up to ensure the polarity. मतलब ये रखो कि ध्यान में, इसके बाद एक जो scion लिया जाता है उसकी पोलैरिटी को ध्यान में रखते हैं, मतलब ऐसे नहीं कि शाखा उल्टी लगा दो, ऊपर वाला जो वृद्धि हो रही है जो उसका बेस वाला भाग है उसे उल्टी साइड नहीं लगाना, उसको जैसे सीधा वो ग्रोथ करता है ना उसी हिसाब से ऊपर वाला भाग ऊपर, नीचे वाला भाग नीचे, सेम, ठीक है। वैसे ही वो जो कट लगाए हैं आपने उनमें उनको फंसाना है।
ठीक है। इसके बाद expose injury, injured wood must also be covered, otherwise it may serve as an entire, uh, entire channel for decaying organisms. जो exposed injury wood है, यानी कि जो भी, अ, पहले से घाव वाली है, जहाँ कह लो कि जहाँ पे भी आपने grafting किया वो वाला भाग भी, उसको पूरे भाग को कवर कर देते हैं। भले आप उस पर वैक्स लगाओ या पॉलीथीन स्ट्रिप से कवर कर दो कि उस पर कोई ऑर्गेनिजम्स जो भी गलाने वाले ऑर्गेनिजम्स हैं वो उस पर ग्रोथ ना करें, ठीक है। कुछ इस प्रकार से होती है Bridge grafting, ठीक है। Bridge grafting में मान लो कि ये पौधे का ये भाग नीचे वाला जो आपको दिख रहा है ना छिला हुआ, ये भाग इसकी बार कह लो कि खत्म हो गई थी, छिलका खत्म हो गया था, जिसके कारण जड़ों को न्यूट्रिएंट नहीं मिल पा रहे थे, ठीक है। उसके बाधा आ रही थी, पौधा ग्रोथ नहीं कर पा रहा था ढंग से। तो क्या किया मैंने, इसी पौधे की शाखाएं ली, ठीक है, उनको पोलैरिटी के हिसाब से, मतलब नीचे वाला भाग नीचे, ऊपर वाला भाग ऊपर, उनको एक जैसे Veneer grafting के अंदर कट बनाया था अंदर की साइड, वैसा ही खांच बना के उसके अंदर उसे फंसा दिया, नीचे की साइड भी उसे फंसा दिया हेल्दी पार्ट के अंदर प्लांट के, ठीक है। ऐसे ही चार पांच शाखाएं मैंने उसके अंदर फिट कर दी, कुछ इस प्रकार से इस पिक्चर में देख सकते हो आप, चार पांच, ठीक है। धीरे धीरे क्या होगा, ये यूनियन कंप्लीट हो जाएगी, जुड़ जाएंगे एक दूसरे के साथ, और जितना भी पौधे का, अ, फ्लोएम वाला भाग जो नष्ट हुआ है, आपकी शाल नष्ट हुई है, वो शाल वाला भाग ये वाला कवर कर लेगा, इधर से उसे पोषण जा मिलना जा ये कह लो कि नीचे जड़ों तक पोषण जाने लग जाएगा, ठीक है। फूड मटेरियल जो भी बनता है ऊपर वो नीचे तक इन जड़ों के थ्रू या इन शाखाओं के थ्रू जाना स्टार्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस पौधे को आप रिपेयर कर सकते हो कि भैया पौधा खराब नहीं होगा। अगर ये पौधा यहाँ से शाल छिल जाती तो ये पौधा सूख जाता थोड़े टाइम बाद। तो ऐसे ही अगर आप इसकी जड़ें खराब हो जाएं या जो कोलर रीजन होता है वहाँ से ग्रिडल्ड हो जाए, तो आप इसके चारों तरफ तीन चार, अ, वैसे ही पौधे लगा के और उन्हें एज ए रूट स्टॉक की तरह यूज़ कर सकते हैं इसके ऊपर, ठीक है। उनको भी पौधों को छोटी-छोटी सीडलिंग या कुछ आपके ग्राफ्टेड पौधे चारों तरफ लगाए, उनके ऊपर से काटा और उनको इसमें एक इंसर्शन बनाया जो आपका मेन पौधा है उसके अंदर, और उन्हें इंसर्ट कर देते। तो आप इस प्रकार से भी इसे, अ, रिपेयर कर सकते थे इस प्लांट को। अगर इसका रूट वाला सिस्टम कह लो, या रूट वाला सिस्टम तो नहीं कह सकते, जो रूट के बिल्कुल कोलर रीजन वाला होता है जहाँ मिट्टी के कॉन्टैक्ट में रहता है, अगर वहाँ से हो तो। फिर है softwood grafting. Softwood grafting kya hoti hai? Commercially used for raising mango, sapota, tamarind and cashew nut in western India. It is also known as in situ grafting. Softwood grafting को इन सिटू grafting भी कह देते हैं। इन सिटू से मतलब होता है जैसे मान लो मेरा फील्ड है, खेत है, खेत के अंदर मुझे प्लांटिंग करनी है तो मैं उसी खेत के अंदर ही grafting करूंगा। ऐसे नहीं कि पहले मैं नर्सरी में पौधे तैयार करूंगा। Grafting नर्सरी में नहीं होती। इन सिटू grafting से मतलब है आप सीधा खेत के अंदर ही grafting कर रहे हो, grafting ऑपरेशन कर रहे हो, ठीक है। कमर्शियली जो यूज़ की जाती है या तो आम के अंदर, या फिर जो सपोटा चीकू होता है, या इमली है, या आपका काजू है, उसके अंदर वेस्टर्न इंडिया के अंदर इसे यूज करते हैं। In this technique grafting is done with mature procured scion on the emerging shoot, soft coppery red shoot of the rootstock, which is 60 to 70 days old. इस टेक्निक के अंदर जो grafting करते हैं, इसमें जो scion होता है वो मैच्योर होता है, ठीक है, मतलब एक साल लगभग पुराना होता है और बिल्कुल इमर्जिंग सॉफ्ट होता है। इसके अलावा जो आपका स्टॉक लिया जाता है वो कॉपरी शूट वाला होता है, लगभग साठ से सत्तर दिन का, ठीक है, मतलब एक साल वाला आप स्टॉक यूज़ नहीं कर रहे। जो आम का मान लो जैसे ही साठ से सत्तर दिन होते हैं वो निकलता है और उस टाइम उसमें पत्तियां रेड कलर की होती हैं, कॉपरी रेड कलर की होती हैं, आमने आम के अंदर आप जनरली देखते हो। तो इसकी प्रोसीजर क्या है मैं आपको पहले सिंपली बता देता हूँ, इसमें अगर पढ़ेंगे ज़्यादा कंफ्यूज होंगे। तो क्या करते हैं, एक फील्ड है आपका, खेत है, खेत के अंदर आपने खड्डे खोद लिए जहाँ पे आपको प्लांटिंग करनी है, वहाँ पे आप दो या तीन गुठलियाँ एक खड्डे के अंदर दबा दोगे। लगभग साठ सत्तर दिन बाद जो भी आपके पौधे निकलेंगे उनको ऊपर से आप ग्राफ्ट कर दोगे, ठीक है। ग्राफ्ट इस विधि से कर देंगे साठ सत्तर दिन बाद ही। इसमें फ़ायदा एक ये है कि आपको एक साल रूट स्टॉक के ऊपर वेट, जो आपको पहले रूट स्टॉक तैयार करना था एक साल का करना था, उसके बाद उसके ऊपर आप grafting करते, ठीक है, फिर आप साठ सत्तर दिन उनका वेट करते, जब ग्राफ्ट यूनियन कंप्लीट हो जाती फिर उसको आप फील्ड में शिफ्ट करते। इसमें क्या किया आपने, एक सीडू वहीं पे सीड तैयार, सीड को बो दिया, सीड सीडू पौधा उग आया फील्ड के अंदर ही, और उसी के ऊपर आपने साठ सत्तर दिन के अंदर तो आपने उसके ऊपर grafting कर दी। जब वो साठ सत्तर दिन का था, एक साल वाला टाइम तो बच ही गया आपका पूरा का पूरा, ठीक है, इसीलिए ये इन सिटू grafting है। ऐसे ही softwood grafting की तरह ही एक Epicotyl grafting भी होती है, वो अपने आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो इसमें और क्या करते हैं, the basic technique involves of the deheading of rootstock with a sharp knife. इस टेक्निक के अंदर क्या करते हैं, उसको जो आपने दो दो तीन तीन गुठलियाँ लगाई हैं उसे पहले ऊपर से डी हेड कर देते हैं, ऊपर से उनको काट देते हैं। Then a slant two point five to four centimetre में is made on the deheaded stalk. उसके बाद उस स्टॉक के अंदर एक चीरा लगाते हैं, बीच में से एक चीरा लगा लेते हैं, ठीक है, लगभग ढाई से चार सेंटीमीटर लंबा। The lower portion of ten to fifteen centimetre long scion is made in a wedge shape so that both the faces of scion fit with the stalk. The lower portion जो होता है आपका scion, उसमें भी लगभग पंद्रह सेंटीमीटर लंबा एक कट बना लेते हैं लंबाई में, जैसे आपने वेज शेप के अंदर देखा था, या फिर आपने Veneer grafting के अंदर जो जैसे प्रिपेयर किया था ना स्टॉक सायन, सॉरी स्टॉक नहीं सायन जैसा उसमें तैयार किया था वेज शेप का, सेम ऐसा ही 10 से 15 सेंटीमीटर लंबा एक इंसिशन बना लेते हैं, उसमें भी एक लंबा लंबा तैयार कर लेते हैं वेज शेप का। Both stock and scion are tied with help of polythene strip. पहले तो दोनों को फंसा लेते हैं, फिट कर लेते हैं स्टॉक के अंदर उसे, फिर उसके बाद उसे पॉलीथीन की स्ट्रिप से बांध देते हैं। In about three to four weeks the sprouting starts and graft start down growing. जो आपका तीन से चार वीक के अंदर आपकी यूनियन कंप्लीट हो जाती है और जो स्प्राउट आपने ऊपर लगाया वो स्प्राउटिंग स्टार्ट करता है, फूटना स्टार्ट कर देता है, ठीक है। Some time the scion is then covered with a polythene bag ten hundred gauge की and tied with thread to keep the scion fresh till the complete union is form. जैसे ही कभी कभी क्या करते हैं, जो भी आपने उसमें grafting की है फील्ड के अंदर, उसको मॉइस्चर देने के लिए उसे ऊपर से एक पॉलीथीन की पॉलीथीन से कवर कर देते हैं कि उसमें मॉइस्चर बना रहे, क्योंकि वो ओपन कंडीशन में एक फील्ड में लगा हुआ पौधा है और grafting के लिए थोड़ा सा नम वातावरण चाहिए होता है, ठंडा वातावरण चाहिए होता है, तो मॉइस्चर से बचाने के लिए आप उसके ऊपर एक पॉलीथीन, ठीक है, पॉलीथीन से कवर कर दोगे उस जगह को जहाँ पे आपने grafting की है। After sprouting the bag is remove, जैसे ही स्प्राउटिंग स्टार्ट हो जाती है आप बैग को रिमूव कर दो। To have better success the leaves on the stalk must be retain. जो स्टॉक होगा आपका उस पर पत्तियां रहने दो। अगर आप चाहते हो कि ये सक्सेसफुल हो जाए grafting तो स्टॉक की जो पत्तियां हैं उनको रहने दो, ठीक है, रूट स्टॉक की। सायन की आप रिमूव कर सकते हो और स्टॉक की पर उसमें रहने दो, कुछ इस प्रकार से, ठीक है। इसमें एक सलांट सीधा कट, ठीक है, ऊपर से डिहाइड्रेट किया और सीधा कट लगाया नीचे तक। फिर इसमें लगभग वही लगभग पाँच सेंटीमीटर लंबा इसके अंदर एक स्टॉक फंसाया, साइन फंसाया जाता है। फिर इसे पॉलीथीन से भी कवर कर देते हैं अगर ज़रूरत पड़े तो, कुछ इस प्रकार से फंस जाता है, ठीक है। इसका दोनों के कैम्बियम दोनों कंटेक्ट में आ जाएं, कुछ इस प्रकार से यूनियन कंप्लीट हो जाए तो पॉलीथीन हटा देती है। फिर है Epicotyl grafting, सेम जैसे विज ग्रा आपने अभी पढ़ा था softwood grafting, सेम ही Epicotyl grafting होती है। Epicotyl grafting को स्टोन grafting भी बोल देते हैं। जो एपिकोटाइल भाग होता है, ठीक है, वो उस टाइम grafting के समय स्टॉक के साथ जुड़ा हुआ रहता है, ठीक है। बीज जो स्टोन होता है ना, आम का जैसे गुठली है, वो उस टाइम नया नया उगा हुआ पौधा होता है लगभग तीस दिन का, तो उस टाइम उसके साथ ही जुड़ा रहता है, इसीलिए इसको Epicotyl grafting भी बोल देते हैं और स्टोन grafting बोल देते हैं, ठीक है। ये भी इनिशियल टाइम में की जाती है, टाइम बचाने के लिए की जाती है। For epicotyl grafting germinating seeds less than two weeks old are used as root stock.
Epicotyl grafting के अंदर जो अभी जर्मिनेट हुए हैं ऐसे सीड्स जो कि अभी दो वीक या इससे भी कम टाइम के हैं, उनको as a root stock use करते हैं। सेम प्रोसीजर बिल्कुल सेम है जैसा Softwood grafting के अंदर करते हैं, पर इसमें क्या होता है कि आप इसको नर्सरी के अंदर तैयार कर रहे हो पौधे, ठीक है। The seedling is deheaded at a height of ten centimetre from the ground level. पहले डी हेड कर दिया, ऊपर से काट दिया दस सेंटीमीटर छोड़ के। उसके बाद two to three centimetre long sustaining cut is made in deheaded epicotyl at a height of ten centimetre from ground level. दस सेंटीमीटर की ऊंचाई पे दो से तीन सेंटीमीटर लंबा एक स्लांटिंग कट बनाते हैं। Scion shoot two to three month age having pencil thickness is used. जो Scion शूट है वो दो से तीन महीने पुरानी एक पेंसिल की मोटाई की यूज की जाती है, ठीक है। The leaves of scion are defoliated ten days before grafting to facilitate sprouting. जैसे अपने जो भी शाखा को अपने यूज़ करते हैं grafting के लिए, जनरली उसके जो पत्ते होते हैं ना, पहले दस दिन पहले grafting से उनको हटा देना चाहिए, जिससे क्या होता है कि उसकी जो कलियां होती हैं ना वो थोड़ी फूले आती हैं, उभरे आती हैं, बर्ड्स होती हैं जो फूल जाती हैं, थोड़ी स्वेलन हो जाती हैं उनमें और जल्दी स्प्राउट करती हैं जैसे ही अपने उसको आ, उसके ऊपर रूट स्टॉक के ऊपर लगाएंगे तो, ठीक है। मतलब Scion की तैयारी, Scion की तैयारी दस दिन पहले पत्तियां हटा दो, फिर उसको काट के दस दिन बाद Scion के ऊपर लगाना है। तो सेम प्रोसीजर इसमें करते हैं। A wedge shaped cut slanting from both side is made on the lower side of the scion stalk. Same वैसा ही वेज शेप का कट बनाते हैं नीचे स्टॉक के Scion, Scion स्टॉक के ऊपर। इसके बाद scion stick is then inserted into the saddle like structure made on the stalk, root stock and press properly so the cambium tissues of both root stock and scion stick firmly and overlap each other. मतलब उसको प्रेस कर देते हैं जिससे कि वो कैम्बियम टिश्यू है एक दूसरे के बिल्कुल कांटेक्ट में आ जाए, ठीक है, और उसके अलावा ओवरलैप हो जाए एक दूसरे के ऊपर। The union is then sorry the union is then tied with the help of 150 gauge polythene strip. 150 gauge की जो पॉलीथीन स्ट्रिप होती है, पट्टी होती है, उससे आपकी जो यूनियन यहाँ पे भी आपने उस दोनों को जोड़ा है वहाँ से उसे बांध देते हैं। This technique was been commercialise for rapid multiplication of mango in Konkan area of Maharashtra. इसका जो जनरली कमर्शियली यूज़ किया जाता है आम की जल्दी जल्दी पौधे तैयार करने के लिए, मतलब आपको 10 से मान लो दो वीक 14 दिन के अंदर ही आप एक नया पौधा तैयार कर रहे हो, तो आपको पहले तो एक महीने एक साल तक वेट करने की ज़रूरत नहीं है कि पहले एक साल की सीडलिंग होगी फिर उसके ऊपर मैं grafting करूँगा। आप जल्दी जल्दी पौधे तैयार कर रहे हो, ठीक है। कुछ इस प्रकार से ये चीज़ साथ में जुड़ी हुई है, स्टोन साथ में जुड़ा हुआ होता है उस टाइम जब दो वीक हुए होते हैं, तो इसी कारण इसे एपिकोटाइल या स्टोन grafting कहते हैं, क्योंकि स्टोन भी कह देते हैं इसे, इसे एपिकोटाइल भी कह देते हैं, जो साथ में जुड़ा हुआ रहता है। और वैसा ही लगभग एक से दो साल सॉरी एक से दो महीने पुरानी जो शाखा रहती है उसको इसके ऊपर जोड़ा जाता है। कुछ ऐसे पौधे होते हैं कॉपरी पौधे, कॉपरी लीव्स जो मैंगो की शुरुआत में होती हैं और साथ में स्टोन जुड़ा हुआ रहता है।
ठीक है। फिर है Inarching या अप्रोच grafting. Inarching भी बोल देते हैं और अप्रोच grafting भी बोल देते हैं। Inarching तो है ही इसका कॉमन नाम। अप्रोच grafting उस जगह तक पहुंचाने के लिए कहा जाता है। अप्रोच से मतलब एक मैं पिक्चर दिखाता हूँ। मान लो ये एक बहुत बड़ा पेड़ होता, वैसे तो है नहीं, ये तो छोटा है, पर इसके तक अपने जो रूट स्टॉक है उसे वहाँ, वहाँ तक पहुँचाया है, scion के तक, जो scion है आपकी वहाँ तक पहुँचाया है। और इसके अलावा इसे अटैच्ड मेथड भी बोल देते हैं कि दोनों पौधे अपने अपने जड़ों के ऊपर होते हैं जब तक कि यूनियन कंप्लीट नहीं होती, ठीक है। जैसे ये मैं देख लो, ये पौधा अपनी जड़ के ऊपर है और ये पौधा अपनी जड़ के ऊपर है, दोनों को मैंने टाई अप कर दिया, बांध दिया, ठीक है। जब तक यूनियन कंप्लीट नहीं होती, दोनों जुड़ नहीं जाते, तब तक मैं इसे नीचे से और जो आपका रूट स्टॉक है इसे ऊपर से नहीं काटूंगा, अलग नहीं करूंगा, जुड़ने के बाद दोनों को अलग करूंगा, इसीलिए इसे अटैच्ड मेथड भी कह देते हैं, ठीक है। This is called as attached method of grafting, ठीक है। The characteristic feature of approach grafting are that two independent self sustaining plants are grafted together. Self sustaining मतलब अपनी जड़ों के ऊपर जो पौधे होते हैं उन्हें, इंडिपेंडेंट पौधे होते हैं, उन्हें अप्रोच grafting के अंदर grafting की जाती है उनकी। Generally it is performed with one or both of the plant to be grafted which are growing in a container. Generally जो grafting प्रोसीजर है, जहाँ तो वन पौधे के ऊपर एक के अंदर या दोनों के अंदर, जो कि अपने अलग अलग, ये मान लो कि जहाँ तो दोनों पौधे ही कंटेनर के अंदर उगे हुए हैं, ठीक है, जहाँ उनमें से एक पौधा कंटेनर के अंदर उगा हुआ है और एक नीचे उगा हुआ है, उनके अंदर इसी grafting को परफॉर्म किया जाता है। Root stock plant is plants in containers में also be placed joining to the established plant which is furnished the scion part of the new grafted plant. जो रूट स्टॉक होता है उसे कंटेनर में उगाया जाता है और उस एस्टेब्लिश्ड पूरा जो प्लांट पहले से एस्टेब्लिश्ड पैतृक प्लांट है उस तक उसे पहुंचाया जाता है grafting के लिए, ठीक है। A thin slice of bark six to ten centimetre is length at about twenty centimetre above the ground level is removed from the stock with a sharp knife. A similar cut is made in the scion. मतलब जो आपका स्टॉक है, रूट स्टॉक है, ठीक है, जो आपने एक कंटेनर के अंदर या गमले के अंदर लगाया है, उस पे एक बीच में छः से दस सेंटीमीटर की लंबाई का एक कट, ठीक है, लगभग बीस सेंटीमीटर ऊंचाई पे, ज़मीन से बीस सेंटीमीटर की ऊंचाई पे छः से दस सेंटीमीटर लंबा एक कट लगाते हैं, मतलब उतनी शाल को छील देते हैं एक साइड से, ठीक है। कट मैं दिखाऊंगा कैसे होता है, शाल को छील देते हैं। वैसे ही शाल, उतनी ही शाल को जो आपको डिज़ायर scion है उसकी शाल को भी सिमिलर कट लगाते हैं, उतनी ही लंबाई का कट लगा के शाल को छील देते हैं।
Thus the cambium layer of both stock and scion are expose, जिससे कि दोनों की कैम्बियम लेयर है दोनों की एक्सपोज हो जाए, दिखने लग जाए। These cut are brought together and tied firmly with the help of polythene tape, strip. उसके बाद जो भी आपके दोनों कट हैं उनको एक दूसरे के uh, साथ में लाया जाता है, टुगेदर लाया जाता है और उनको टाइट कर दिया जाता है, दोनों को एक पॉलीथीन की स्ट्रिप से दोनों को बांध देते हैं। After the formation of union the top of root stock plant is removed above the graft union and the base of the scion plant is removed below the graft union. जैसे ही आपकी यूनियन कंप्लीट हो जाती है, ठीक है, उससे पहले नहीं, उस जैसे यूनियन कंप्लीट हो जाती है दोनों जुड़ जाते हैं। उसके बाद जो आपका स्टॉक है, रूट स्टॉक है, उसे तो ऊपर से और जो scion है उसे नीचे से, ग्राफ्ट यूनियन के नीचे से काट देते हैं, कुछ इस प्रकार से। ये देखो, जैसे ये पौधा है अपनी जड़ों के ऊपर लगा हुआ है, ठीक है, ये अपना एक रूट स्टॉक है जिसको मैं गमले के अंदर या फिर एक पॉलीथीन के अंदर लगाया, उसे उस पौधे तक पहुंचा दिया, उस शाखा तक पहुंचा दिया जिसे मुझे जितनी भी उसकी मोटाई है उस हिसाब की जो शाखा है उस तक, ठीक है। उसके बाद दोनों के अंदर सेम कट लगाते हैं, जैसे इसमें कट लगा हुआ है, ठीक है, और दोनों को मैच कर, दोनों को मिलाकर बांध देते हैं, एक पॉलीथीन की स्ट्रिप से बांध देते हैं। जैसे ही यूनियन कंप्लीट हो जाती है, जो आपका ये वाला मान लो ए वाला आपका रूट स्टॉक है, तो इसे ऊपर से, यहाँ से ऊपर से काटेंगे और जो आपका scion है इसे नीचे से काट देंगे, जिससे कि एक अपने आप में एक नया पौधा तैयार हो जाएगा, ठीक है। अप्रोच से मतलब था उस पौधे तक पहुंचाना, और अटैच्ड क्यों कहा जाता है? अटैच्ड मतलब दोनों पौधे ये कह लो कि आ, अपनी जड़ों के ऊपर होते हैं और आ, अपने आप में सेल्फ डिपेंडेंट रहते हैं जब तक कि यूनियन कंप्लीट नहीं हो जाती, ठीक है। उसके बाद Double Working, एक और ऐसा ही मेथड है double working. In some cases scion cultivar fail to grow if grafted directly over the root stock. कुछ कल्टीवार्स के अंदर जो scion की कल्टीवार होती हैं वो सीधी अगर अपने रूट स्टॉक के अंदर लगाने की कोशिश करते हैं वो फेल हो जाती हैं। The avert this situation a interstock is used in between root stock and scion. इस सिचुएशन से निकलने के लिए, अवॉइड करने के लिए एक इंटरस्टॉक यूज किया जाता है रूट स्टॉक और scion के बीच में, ठीक है। एक इंटरस्टॉक, एक नया पार्ट मान लो, आगे आगे दिखाऊंगा कैसे। Care is taken that interstock is compatible to both rootstock and scion. ये ध्यान रखने वाली बात है कि जो आपका इंटरस्टॉक है वो रूट स्टॉक से भी कंपेटिबल होना चाहिए और scion से भी। ये जरूरी नहीं कि आपका रूट स्टॉक सीधा scion से कंपेटिबल हो, उस सिचुएशन के अंदर इंटरस्टॉक यूज करते हैं, ठीक है। The process of double working is accomplished in two successive years. जो Double Working की प्रक्रिया होती है दो जो सक्सेसफुल वर्ष होते हैं उनके अंदर यूज की, आ, की जाती है। जैसे पहले साल तो आप उसके ऊपर एक इंटरस्टॉक, रूट स्टॉक के ऊपर एक इंटरस्टॉक को ग्राफ्ट करोगे, अगले साल उस इंटरस्टॉक के ऊपर आप एक scion को ग्राफ्ट करोगे।
इसीलिए इसको Double Working कहते हैं। During first year grafting of interstock is made on root stock, वही same. During second year grafting of scion cultivar is made on interstock. Double working is a practice chiefly in pear. जो Double Working का काम है जनरली जहाँ कह लो कि बहुत ही, अ, यूज़ कर, किया जाता है वो पियर के अंदर यूज़ करते हैं, बहुत ही कम वैसे तो पियर के अंदर यूज करते हैं, नाशपाती के अंदर। कुछ इस प्रकार से होता है कि ये आपका जो scion है, ठीक है, इसके बीच में एक इंटरस्टॉक यूज़ किया, ये आपका रूट स्टॉक, रूट स्टॉक पहले लिया, रूट स्टॉक के ऊपर आपने पहले साल इंटरस्टॉक चिपका लिया पहली grafting के अंदर, फिर उसको ऊपर से डीहेडेड किया और उसके ऊपर आपने इंटर, अ, scion को चिपका दिया। ये दोनों अगर सीधे लगाने की कोशिश करते तो दोनों कंपेटिबल नहीं थे, दोनों जुड़ते नहीं, यूनियन कंप्लीट नहीं होती आपकी ग्राफ्ट, ठीक है, जो आपकी अ, सक्सेसफुल नहीं होती। जैसे ये पियर की ही, अ, किस्म है बर्टलेट, उसको अगर अपने क्वींस का जो रूट स्टॉक यूज़ करते हैं, जनरली जिसको यूज़ किया जाता है, उसके यूज़ करने के लिए इसके बीच में एक ओल्ड होम, ठीक है, एक मान लो कि एक, अ, पियर की ही एक जंगली स्पीसीज, उसको यूज़ करते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट है जो आपका मेथड है Top Working. Top Working भी अपने आप में, अ, ये मान लो कि कोई पुराना ऑर्चार्ड है उसके अंदर Top Working की जाती है और प्रोसीजर बिल्कुल सेम होता है जैसे अपने Wedge Grafting के अंदर पड़ा था। It is the process of converting an undesirable plant into desirable type. एक प्रोसेस है जो आपका अनडिजायरेबल प्लांट है, यानी कि पुराना हो चुका है, ऐसे प्लांट को डिजायरेबल टाइप में कन्वर्ट करने का, जैसा आप चाहते हो वैसा कन्वर्ट करने का, ठीक है। Usually seedling stands with a trunk diameter of 2.5 to 20 centimeter of fruit plant are considering suitable for top working. Generally जो ट्रंक है, जो आपका, अ, तना है, उसका जो डायामीटर है, ठीक है, व्यास है, वो 2.5 से 20 सेंटीमीटर, 2.5 भी हो सकता है और 20 सेंटीमीटर तक का होता है। ऐसे जो डायामीटर के तने होते हैं उनको कंसीडर किया जाता है जनरली Top Working के लिए। The plants are headed back within 1 metre height from ground level during spring. जो स्प्रिंग के अंदर, बसंत के मौसम के अंदर जो आपका, अ, स्टॉक है, जहाँ आपका प्लांट है, उसे डी हेडेड कर देते हैं, ऊपर से उसका हेड हटा देते हैं, 1 मीटर की ऊंचाई छोड़कर, ज़मीन से 1 मीटर ऊंचा ठूंठ रह गया, उसे ऊपर से काट दिया। The new shoot appears in response to heading back are selected and vegetative propagation, जैसे budding, budding grafting method is restoring during, during June July.
जैसे ही उससे नई शाखाएं निकलेंगी, मतलब आपने काट दिया उसके बाद जो नीचे से उसके स्प्राउट्स निकलते हैं, सकर्स निकलते हैं, उनको आप आगे यूज करोगे Budding और grafting करने के लिए। आप उन पर Budding भी कर सकते हो, जरूरी नहीं कि आप grafting करो Top Working के अंदर, ठीक है, Budding भी कर सकते हो। इसके अलावा आप grafting भी कर सकते हो जून और जुलाई के अंदर। While selecting shoots is should be taken into account that pencil thickened shoots fit well to undertaking, uh, sorry, undertake propagation method. जो सेलेक्ट शूट होती हैं वो जनरली पेंसिल थिकनेस की जनरली यूज करते हैं, जो प्रोपोगेशन के लिए यूज की जाती है, मतलब जो भी आप शाखाएं निकली उनके ऊपर। In sub tropical region high solar radiation cause sunburn injury to the deheaded main stem. It is counter check by white washing the stem. जो सब ट्रॉपिकल रीजन है वहाँ पे बहुत ज़्यादा सोलर रेडिएशंस होती हैं, मतलब गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ती है, तेज़ धूप के कारण सनबर्न जो इंजरी रहती है, जो तना है वो फटना स्टार्ट हो जाता है, कई बार वहाँ से सूखना स्टार्ट हो जाता है। तो उससे बचाने के लिए डीहेडेड स्टेम को उसे वाइट वॉश किया जाता है, मतलब कली लगा दी जाती है उसके। आपने कई बार फल वृक्ष देखे होंगे, उसके तने ज़्यादातर को कली करते हैं, वाइट वॉश करते हैं, ठीक है। Top Working कुछ इस प्रकार से की जाती है। ये देखो, ये इसमें भी सेम वे शेप का कट, वी शेप का कट लगाया नीचे और दो इसमें scion इंसर्ट कर दिए। कुछ इस प्रकार से भी किया जाता है। इसके जो मेन बड़े-बड़े तने होते हैं इसमें आप वी शेप जो सॉरी Wedge Grafting होती है उसको भी आप यूज़ कर सकते हो, कुछ इस प्रकार से, ठीक है। Top Working से मतलब जो पुराना स्टड है उसको आप वापस से एक डिजायर टाइप का बना रहे हो, ठीक है। जो ओल्ड हो चुका है, अब प्रोडक्शन नहीं दे रहा, ढंग से नहीं दे रहा, उस पर अच्छे फल नहीं आ रहे, अच्छी क्वालिटी के फल नहीं आ रहे, उसके ऊपर आप दूसरी बार से चेंज कर दो, उसके ऊपर जो शाखाएं हैं उनको चेंज कर दो, नई शाखाएं आएंगी तो फलन अच्छा होगा। फिर है फ्रेमवर्क। फ्रेमवर्क भी सेम ही प्रोसीजर है जैसा आपने अभी Top Working के अंदर पढ़ा था। फ्रेम वर्किंग में क्या होता है कि जो मेन स्टॉप, पहले वाले में क्या था, जो मेन शाखा मेन ट्रंक था उसको अपने आगे यूज किया था प्रवर्धन में। इसमें क्या होता है कि जो सेकेंडरी शूट्स होती हैं, प्राइमरी मेन तना, सेकेंडरी उससे शाखाएं निकली, उन ब्रांचेस को ग्राफ्ट किया जाता है, ठीक है। Grafted many small secondary scaffold branches height on the tree constitute frame working. Frame working मतलब जो छोटे छोटे उसके शाखाएं उनको आप ग्राफ्ट करो। The require insertions of graft throughout the main frame of the tree. A large number of scions are required to replace the small lateral and scaffold branches. Growth coming out of the previous frame of the tree is removed time to time to favor established of the scions. Frame working is restored during budding grafting techniques. मतलब आप इसको भी आप Budding से भी कर सकते हो और grafting से भी रिस्टोर कर सकते हो। The frame working plants rewards good fruiting, but the techniques being Cumbersome and expensive. It is not practice commercially in the orchard. मतलब इसको आप कमर्शियली प्रैक्टिस नहीं कर सकते, मतलब ऐसा नहीं कि आप करोगे जरूर, हाँ एक आध पौधा है आप उसको यूज़ कर सकते हो उसके ऊपर, कमर्शियली नहीं कर सकते क्योंकि ये एक्सपेंसिव पड़ती है। आप इसके लिए आपको बहुत से scion की ज़रूरत पड़ेगी, कुछ इस प्रकार से। जैसे मान लो कि ये एक पुराना पौधा था, इसकी शाखाएं निकली बहुत सारी, हर शाखा को आपने उसको ग्राफ्ट कर दो, तो इसके लिए आपको कितनी शाखाओं की ज़रूरत होगी, मतलब कितनी scion की scion की ज़रूरत होगी sankur shakhाओं को इसकी इसको ग्राफ्ट करने के लिए। और हर शाखा को ग्राफ्ट करने के लिए लेबर भी चाहिए, ठीक है, जो सेकेंडरी शाखाएं होंगी उनको ग्राफ्ट करने के लिए, तो इसे Frame Working कहते हैं। Thank you.